गुड मॉर्निंग एवरीवन आप सबका जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया थैंक यू वेरी मच और जो लोग सब्सक्राइब करेंगे, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आज का वीडियो जो है किचन गार्डन के ऊपर है कि घर में फ्रेंच बीन्स कैसे उगाएँ। ये मैंने फ्रेंच बीन्स जो हैं, आप देख सकते हैं, पानी में भिगो कर रखे हैं। पानी में इसमें मैंने 10 परसेंट वेस्ट decomposer का घोल मिला रखा है। ये इस प्रकार से मैंने एक बॉटल बनाई है, इसमें वेस्ट decomposer है। ये मैंने इसमें ऐसे थोड़ा सा मिक्स कर देता हूँ वेस्ट decomposer और इसको कल मतलब 24 घंटे के लिए भीगा रहने दूँगा इसमें। 24 नहीं 20 घंटे तक कह सकते हैं। अभी लगभग साढ़े दस से ग्यारह बजे का समय हो रहा है और इस इसको मैं कल सुबह आठ बजे इसमें से पानी निकाल दूँगा और थोड़ा हवा लगने दूँगा। उसके बाद दस बजे, ग्यारह बजे मैं इसको बीज को बो दूँगा। और बीज को बोने से पहले जो मैंने पॉट जो है आप देखेंगे, इस प्रकार से मैं यहाँ पे एक पॉट की तरह बना रखा है। इसमें आप देखेंगे मैंने बीज में ये कुछ हरे पत्तियाँ डाल रखी हैं। ये नीम की पत्तियाँ हैं नीचे ताकि जड़ों में कोई भी fungus वगैरह ऐसा कीटाणु ना लगे। ये नीम की सूखी हुई पत्तियाँ, इसको मैंने ऐसे ऐसे करके ये आप अपने पॉट में अच्छे से ऐसे गुड़ाई कर दें, मिट्टी में मिक्स हो जाएगा। और मिक्स करने के बाद ये मैंने वेस्ट decomposer जो बनाया हुआ है वही इसमें जो है डाल दूँगा। उससे ये पत्तियाँ धीरे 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 जल्दी से डिकम्पोज होने लगेंगी। जब तक पौधा ग्रो करेगा, एक महीने तक का पौधा हो जाएगा तो यही पत्तियाँ उसका माइक्रो न्यूट्रिएंट का काम करेंगी। तो बहुत अच्छी इसमें सारी पत्तियाँ हैं, नीम की पत्तियाँ ही नहीं है खाली, और भी सूखी पत्तियाँ हैं जो मैंने इसमें डाल रखी हैं। ये मैंने आपके सामने देखिए, इस तरीके से आप बॉटल ले लें कोक की, उसमें आगे इसमें ढक्कन में थोड़ा छेद कर लें। ये आप देख सकते हैं छेद कर रखे हैं मैंने, छोटे छोटे बारीक होल हैं इसमें जो कर रखे हैं। इस प्रकार से आप होल कर दें और जो है ये आपके बहुत ही काम आएगी बॉटल इस प्रकार से बनाई हुई। ये देखिए यहाँ पे भी मैंने कुछ पत्तियाँ डाल रखी हैं, नीम की पत्तियाँ भी हैं और भी जो भी मेरे अगल बगल के पौधों की पत्तियाँ हैं वो मैंने इसमें डाल रखी हैं। और ये बहुत ही बढ़िया जो है इसमें मुझे आउटपुट मिलता है। हंड्रेड परसेंट वेस्ट decomposer की वजह से germination होता है। वेस्ट decomposer बहुत ही लाजवाब चीज़ है। आप देखेंगे मैंने मेरी करेले की बेल जो है वो सूख गई थी, पत्ते एकदम उसके सूख रहे थे, पीले पड़ गए थे, ब्राउन होके झड़ रहे थे। तो मैंने उसमें वेस्ट decomposer यूज़ किया तो मुझे बहुत अच्छे उसमें रिजल्ट मिल रहे हैं। ये भी अभी जो मैं डाल रहा हूँ ये बॉटल में फिफ्टी परसेंट वेस्ट decomposer का घोल है जो मैंने इसमें डाल दिया है, सूखी पत्तियाँ डाल करके। और आप आगे भी देख सकते हैं कि मैंने इस प्रकार से फ्रेंच बीन्स के लिए पॉट होल्स बना रखे हैं। इसमें मैं ये वेस्ट decomposer डाल दे रहा हूँ। मुझे हमेशा मैं ऐसे ही करता हूँ, तीन साल से लगभग ऊपर हो गया है मुझे समय ये फ्रेंच बीन्स ऐसे ही पॉट्स में इसमें उगाते हुए। घर के अंदर भी गमलों में भी उगाता हूँ मैं, वो छत पे रखे रहते हैं। ये थोड़ा सा मेरा एक प्लॉट है जिसमें मैं थोड़ी सी खेती करता हूँ।
ये देखिए थोड़ा थोड़ा वेस्ट decomposer इसमें डाल के अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगा। तो बहुत बढ़िया मुझे इससे जो है वेस्ट decomposer से रिज़ल्ट मिलते हैं। तो आप सभी से मेरा अनुरोध है कि कोई ज़्यादा उसमें वेस्ट decomposer बनाना कोई दिक्कत वाली पर बात नहीं है, बहुत आसान सा है उसको बनाना। आप बीस लीटर पानी लें, बिसलेरी की जो बड़ी बोतल आती है मिनरल बॉटल की, उसको अच्छे से धो लें, साफ़ कर लें। केमिकल से या सर्फ से, साबुन से मत धोएँ, ऐसे ही उसको धो लें। वो जो प्लास्टिक है वो फूड ग्रेड प्लास्टिक होता है, जो बहुत ही अच्छा होता है। इस प्रकार से आप देखें, ये मैंने यहाँ पे भी बारीक करके नीम की पत्तियाँ इसमें मिक्स कर रखी हैं मिट्टी में। तो यहाँ सब जगह मैं french beans बोऊंगा, इसको मिक्स कर दूँगा। ये देखिए आपको मैं चमत्कार दिखा देता हूँ यहीं। ये मेरी तोरी की बेल थी, मैंने ये सूख गई थी, इस पर आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे वेस्ट decomposer डाला इस जगह, इसकी जड़ों में ये, तो ये इसके फूल दोबारा से खिलाए हैं, ये दोबारा से रिजुविनेट हो रही है, दोबारा से ज़िंदा हो रही है मरी हुई बेल। ये रोड किनारे इस पर गाड़ियाँ गुजर रही थी तो ये सूख गई वहाँ से, तो मैंने इसको उखाड़ के यहाँ अपने खेत में लगा दिया। और ये देखिए आपके सामने रिकवरी है इसकी, इसका फूल खिलने लग गए हैं, बच गई है ये दोबारा से, तो ये रिजुविनेट हो रही है। ये वेस्ट decomposer की ताकत है, आप इसमें देख सकते हैं। मुझे वेस्ट decomposer से बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिले हैं। जो मैंने करेले की बेल आपको बताई, मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। वो यहाँ सूख गई थी बिल्कुल, पत्ते उसके ये देखिए ये सूखे पड़े हैं, ये करेले की बेल है सूखी हुई। और ये मैंने इसकी जड़ों में यहाँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ वेस्ट decomposer डाला था। इसको मैं रेगुलर डाल रहा हूँ जब ये सूख गई थी, तो अभी इसने रिकवर करना ये शुरू कर दिया। ये देखिए फूल आ गए हैं इसमें, जबकि ऑफ सीज़न है। ये देखिए ये करेला भी लगा हुआ इसमें, तो दोबारा से ये इसने रिकवर कर लिया है। तो वेस्ट decomposer की ये ताकत है जो कि सूखे को भी चीज़ को, कोई पौधा आपका डेड हो रहा है, डाई हो रहा है, तो उसको भी ये रिकवर कर देता है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।